ये सारे हुक्मरान सिर्फ अपना पेट पालते हैं, अपने बच्चों के लिए बैंक बैलेंस बनाते हैं, लेकिन आपके लिए टैक्सेस, बिल ज़्यादा, बच्चों भूख से मर रहे हैं। कोई ऐसी सहूलत नहीं है गरीब के बच्चे को कि वो भी अच्छे स्कूल, अच्छा खाना खा सके, अच्छे घर में रह सके। ये आपके लिए कुछ नहीं करेंगे जब तक आप अपने लिए कुछ नहीं करेंगे। क्यों टाइम बर्बाद करने हैं? क्या कमी है आपके पास? सीखने को नहीं है तो मैं बैठा हूं, मैं ये वीडियो बना रहा हूं डेली बेस पे, सिर्फ आपके लिए कि कुछ ना कुछ आपको नॉलेज हासिल हो और कुछ ना कुछ आप करो। लेकिन यही हो कि पाकिस्तान में Facebook नहीं है, पाकिस्तान में अमेज़न नहीं है, हम काम कैसे करें, हमें ये समझ नहीं आ रही। यार कोई रॉकेट साइंस मैं बता रहा हूँ, इधर से पकड़ के इधर वीडियो लगानी है, कोई मुश्किल है इसमें? नए हो कोई मसला नहीं है, मैं बता देता हूँ। और काम करना आपका मतलब बनता है, काम करना आपके ऊपर फ़र्ज़ है, वो मेरा काम नहीं है। मेरा काम है सिर्फ आपको वो चीज़ समझाना जो कि मैं कर रहा हूँ और मेरी लाइफ उसने आसान की हुई है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि Facebook को यूज़ करते हुए शॉर्ट वीडियो से हमने मंथली एक सौ डॉलर कैसे कमाने हैं। ज़्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा, सिर्फ सौ डॉलर, तकरीबन तीस पैंतीस हज़ार रुपया बनता है पाकिस्तान का। अगर आप वो कमाना स्टार्ट कर देंगे तो दुआएं देंगे मुझे। वीडियो पूरी वॉच करना, समझ आए तो काम करना, ना समझ आए तो चैनल को अनसब्सक्राइब करना और चलते जाना। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे, लेकिन उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर आपको अच्छी ना लगे तो अनसब्सक्राइब करना और चले जाना। तो चलें लैपटॉप स्क्रीन पे।
तो अब जितनी भी बातें मैंने की है उनको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले तो आपने क्या करना होगा, आपने यहाँ पे ये चार स्टेप को फॉलो करना होगा। कोई इतना रॉकेट साइंस नहीं है, कोई इतना मुश्किल भी नहीं है कि आप इनको ना कर सकें। और उसी के साथ साथ मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखा देता हूँ कि मैं भी इसी मेथड के थ्रू ही अर्निंग कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं आपको अपने पेजेस दिखा दूँ। ये देखिए कितने पेजेस हम डेली बेस पे मैनेज कर रहे हैं और उसके बाद यहाँ पे एक पेज ऑन करके उसकी अर्निंग भी आपको शो करवा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक पेज मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं ओपन करता हूँ ना तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि ये पेज मोनेटाइज और डेली बेस पे हम रूटीन के मुताबिक इसके ऊपर काम कर रहे हैं और इसके ऊपर हमें अर्निंग भी हो रही है और ये पेज मोनेटाइज है। यहाँ पे ग्रीन डॉलर भी आप चेक कर सकते हो, टाइम भी आप चेक कर सकते हो और आप देख सकते हो कि हम डेली बेस पे कंसिस्टेंसी के साथ इसके ऊपर काम कर रहे हैं। अब सेम काम आपने भी यही करना और आप भी अर्निंग करना स्टार्ट कर देंगे, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। अगर मैं कर सकता हूँ ना तो वो चीज़ आप भी कर सकते हो। सिर्फ आपने ये चार स्टेप फॉलो करने हैं, डाउनलोड करना है, अपलोड करना है और उसके बाद डेली बेसिस पे ये काम करना है। तो आप डाउनलोड कहाँ से करना है? सबसे पहले तो आपके पास है TikTok, अगर आपके मोबाइल में है तो आप मोबाइल से भी उसको डाउनलोड कर सकते हो और अगर आपके पास लैपटॉप या पीसी है तो आप उससे भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे ये देखें दूसरा प्लेटफॉर्म है यूट्यूब। यहाँ पे आप यूट्यूब की शॉर्ट में जाके यहाँ पे कोई एक चैनल फाइंड कर लें और वहाँ से वीडियो उठा के Facebook पे लगाना स्टार्ट कर दें आपको इंशाल्लाह अर्निंग होना स्टार्ट हो जाएगी। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब सिर्फ आपने थोड़ा सा इस मेथड को फॉलो करना है, ठीक है, कि ये सारा काम कैसे करना है। अगर आप नए भी हैं ना तो आप इसको फॉलो करना स्टार्ट करें सिर्फ एक वीक के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने TikTok को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आके आपने कोई एक कीवर्ड लिख लेना है। कीवर्ड आप अपनी मर्ज़ी से लिख सकते हैं या आप मतलब किसी की वीडियो देख के या कोई कंटेंट आइडिया आपके माइंड में आ रहा हो तो आपने उसका नाम लिख लेना है। जैसे आप लिखेंगे तो आपने उसको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने बहुत ज़्यादा अकाउंट्स आ जाएंगे। आपने यहाँ से एक ऐसा अकाउंट फाइंड करना है जिसके ऊपर मतलब कोई भी बंदा Facebook पर काम ना कर रहा हो। आप उसका नाम कॉपी करके आप Facebook पर चेक कर सकते हैं कि वो बंदा है कि नहीं है। तो एग्जाम्पल के तौर पे इस बंदे की वीडियो हमने उठानी है और ये बंदा Facebook पर काम नहीं कर रहा। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, हमने अपने ब्राउज़र में जाना है और यहाँ पे हमने एक्सटेंशन को डाउनलोड करना है, ठीक है। एक एक्सटेंशन है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपने एक्सटेंशन में आना है, मैनेज एक्सटेंशन पे क्लिक करना है और यहाँ से क्रोम ब्राउज़र वेब स्टोर पे क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपने सर्च बार में लिखना है टिक रैंक। तो जैसे ही आप टिक रैंक लिखेंगे ना तो आपके सामने वो वाली एक्सटेंशन आ जाएगी। ये कुछ इस तरह से नजर आएगी। आपने इसको ऐड टू क्रोम कर लेना है। इसका काम ये होता है कि आप जो भी वीडियो TikTok से डाउनलोड करेंगे वो विदाउट वाटरमार्क होगी। तो ये हमने लगा ली। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपने वो वाला TikTok अकाउंट पे वापस आ जाना है और इसकी वीडियो पे क्लिक कर देना है जिसको आपने डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे आपको लेफ्ट कॉर्नर पे एक छोटा सा ब्लू कलर का ना डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ना तो ये वीडियो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी और इसके ऊपर किसी किस्म का वाटरमार्क नहीं आएगा और आप इसको Facebook पर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आप इसको मतलब विदाउट वाटरमार्क डाउनलोड करेंगे ना तो अगर आप उसके ऊपर वाटरमार्क आ रहा होगा तो Facebook आपको अर्निंग नहीं देगी और आपका पेज मतलब रेड कर देगी। यहाँ पे ये देख लें, ये वीडियो हमारी डाउनलोड हो गई है। जैसे ही डाउनलोड होगी मैं इसको अपलोड भी करके दिखाऊंगा कि आपने अपलोडिंग किस तरीके से करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने सारी वीडियोज़ को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ये देखिए ये डाउनलोड हो चुकी है, इसके ऊपर कोई किसी किस्म का वाटरमार्क नहीं है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, सेम वही वीडियो है और अभी अभी हमने डाउनलोड की है। अब इसी तरीके से आपने डाउनलोडिंग करनी है। अब अगर आप मतलब यूट्यूब पे है तो यूट्यूब पे बहुत सिंपल सा तरीका है, आईडी हम लगा लें और उसके बाद यहाँ से डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है और अच्छी क्वालिटी में उस अकाउंट को पूरी वीडियोस मतलब उस अकाउंट की डाउनलोड कर लें। तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है, सिर्फ आपने फाइंड करना है एक अच्छा कंटेंट और उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपलोडिंग करनी है। अब अपलोडिंग के दो तरीके हैं, दोनों ही मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। अगर आप मोबाइल से करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और मैं आपको यही प्रेफर करूंगा कि आपने जो अपलोडिंग करनी है ना वो पीसी के थ्रू ही कर लें ताकि आपका टाइम भी बच सके। अब पीसी के थ्रू आपने कैसे करनी है, सबसे पहले तो आपने Rdp या यूएसए का VPN लगा लेना है, ठीक है। Rdp आप किसी से भी परचेज़ कर सकते हैं या आप खुद से भी बना सकते हैं, उसका मेथड मैं इसी चैनल पर आपको बता दूंगा। और VPN आपने कोई भी पेड ले लेना है, शार्क VPN ले लें या एक्सप्रेस VPN ले लें, दोनों ही बहुत अच्छा काम करते हैं और आपकी जो अपलोडिंग है ना वो बहुत ही आसानी से हो जाएगी। और उसके ऊपर जो आपने लोकेशन मतलब सेलेक्ट करनी है ना वो यूएसए की करनी है, ठीक है। तो ये दोनों काम आपने लाजमी करने हैं। अपलोडिंग के टाइम आपने इस बात का ख्याल लाजमी रखना है। अगर आप पहले पाकिस्तान से पेज मैनेज कर रहे हैं तो उस पेज को भी आप यूएसए में ट्रांसफ़र करेंगे तो उससे भी आप अर्निंग कर लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपने पेजेस पे मुसलसल काम करना है।
अब कंटिन्यूसली काम कैसे करना है और कैसे इसके ऊपर एक्यूरेसी लेके आनी है, आपने डेली बेस पे ना एक स्केड्यूल के टाइम मतलब बना के आपने इसके ऊपर अपलोड करना है। ये नहीं है कि एक वीडियो आपने आज सुबह आठ बजे कर दी और उसके बाद डेली हर एक घंटे बाद एक वीडियो लगानी स्टार्ट कर दी, ऐसा काम नहीं करना। आपने क्या करना है, आपने सिंपल एक मतलब मैं आपके सामने एक अपलोड करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देखें एक पेज आ गया हमारे सामने, इसके ऊपर आपने क्रिएट रील के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आपके सामने आएगी आपने यहाँ पे जो अभी वीडियो डाउनलोड की है ना उसको आपने सेलेक्ट कर लेना है, जैसे हमने सेलेक्ट किया, ठीक है। उसके बाद हम इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद अब यहाँ पे आपने ना चंद हैशटैग डालने हैं। अब हैशटैग आप अपनी मर्जी से भी बना सकते हैं या आप गूगल से भी ले सकते हैं। हमने पहले ही बनाए हुए हैं और उसको अपने पास सेव किया हुआ है। यहाँ पे ये देखें हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे इसको सेव करके और कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद अब वापस उसी पेज पे आके हैशटैग हमने डालने हैं। अब हैशटैग आपने लाजमी डालने हैं, अगर आप हैशटैग नहीं डालेंगे तो आपको अच्छी रीच नहीं मिलेगी, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ से आप अपनी मर्जी का थंबनेल भी लगा सकते हैं उसी मतलब रील्स के ऊपर, और यहाँ से ये हमारी वीडियो जैसे ही मुकम्मल अपलोड होगी हम इसको ईजिली शेयर कर देंगे। अब बहुत सारे दोस्त कहेंगे Tariq भाई इतना टाइम का है कि हर एक घंटे या तीन घंटे बाद हम इस वीडियो को अपलोड करें, तो उसके लिए मैं बताता जाऊँ कि आप अपनी इन रील्स को शेड्यूल भी कर सकते हैं, ठीक है। टाइम के मुताबिक ये ऑलरेडी शेड्यूल हो जाएंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा डिफरेंस आएगा रीच में। अगर आप डायरेक्ट अपलोड करेंगे तो आपको ज़्यादा रीच आएगी, अगर आप शेड्यूल के तहत करेंगे ना तो आपको रीच कम आएगी। तो इसीलिए मैं आपको यही कहूँगा कि आप अपने मोबाइल के थ्रू एक दो रील्स डेली बेस पे अपलोड करना स्टार्ट कर दें। मैक्सिमम तीन या चार रील्स बहुत है एक पेज पे। अगर आपका ज़्यादा मतलब दिल करता है तो आप पाँच भी अपलोड कर दें, लेकिन हम मैं अपने एक्सपीरियंस के बिहाल पे बता रहा हूँ कि दो या तीन रील्स बहुत हैं पेज पे, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने बस इनको रील्स अपलोड करके इनको छोड़ देना है और Facebook आपको खुद इन्वाइट करेगी कि आपको ads on reels का ऑप्शन मिल गया है और आपका पेज ads on reels से मोनेटाइज हो गया है। तो इस तरीके से आपने डाउनलोडिंग करनी है और इस तरीके से आपने अपलोडिंग करनी है। अब थोड़ा सा इसको मज़ीद मतलब बढ़ाने के लिए मैं आपको यही कहूँगा कि आपने डेली पाँच पेजेस पे ये काम करना है, ठीक है। पाँच पेजेस नए बना लें या आपके पास पुराने पड़े हुए हैं, आप मोबाइल से बना लें, पीसी से बना लें, कोई इशू नहीं है। लेकिन यह है कि आपने उनके ऊपर जो कंटेंट चलाना है वो आपने पांचों के पांचों पेजेस पे डिफरेंट किस्म का चलाना है, ठीक है, ताकि नेक्स्ट टाइम आपको पता चल सके कि कौन सा कंटेंट जानदार है, जो कि आपने नए पेज पे फिर दोबारा से काम करना होगा ना, तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पे मैं फेल हो रहा हूँ और यहाँ पे मुझे अच्छी रीच या अच्छे रिस्पॉन्स आ रहा है। तो उसी टाइप का आपने कंटेंट दोबारा फाइंड करना स्टार्ट कर देना है, तो आपको ईजिली ads on reels का ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये नहीं करना कि एक पेज पे मतलब पांचों पेजेस पे एक किस्म का ही कंटेंट लगा दें, क्रिकेट से रिलेटेड, फूड से रिलेटेड, ऐसे नहीं करना। आपने डिफरेंट कैटेगरी को मतलब एक एक पेज के लिए सिलेक्ट करना है और उसको डाउनलोड करके अपने पास सेव कर लेना है और उसके बाद अल्लाह का नाम लेके अपलोडिंग स्टार्ट कर देनी है। तो विद इन वन वीक और वन मंथ के अंदर अंदर आपको पता चल जाएगा कि मैंने क्या किया है, कौन सा मतलब मुझे ये रीच आ रही है या कौन सा मुझे अच्छा मतलब एक्सपीरियंस हो रहा है। तो उस हिसाब से आपने नेक्स्ट टाइम भी काम करना है। होप्स हो कि जैसे ही आप करेंगे तो आप भी कुछ इस तरह की अर्निंग करना स्टार्ट कर देंगे। सिर्फ और सिर्फ ये चार पॉइंट्स है, कोई मुश्किल काम नहीं है, आपने सिर्फ इनको फॉलो करना है और इसके ऊपर अमल करना है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर फॉलो कर लें। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ। बाय।